Hello everyone, welcome to Study Vibes Education. Study Vibes Education पर आप सभी का स्वागत है और मैं आशुतोष टेलर आप सभी का स्वागत करता हूं। The all competitive exams reasoning का एक टॉपिक लेकर आए हैं आज, लेटर एंड नंबर सीरीज़। तो स्टूडेंट्स, आज आप सभी के साथ मैं थोड़ा सा इंट्रो दिखाऊं, इस चैप्टर का इंट्रो डिस्कस करूंगा, उसके साथ में अपन कुछ क्वेश्चंस करेंगे और इस टॉपिक को बहुत ही ईजीली तरीके से स्टार्ट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Study vibe education online platform है, यूट्यूब के ऊपर आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी नॉलेज को बिल्ड कर सकते हैं। माई सेल्फ आशुतोष टेलर, और Current_Affairs के वीडियोज़ यहाँ पर डिस्कशन होते हैं, लेक्चर डिस्कशन सीरीज़ पूरी यहाँ पर अवेलेबल है, इकोनॉमिक्स की है। अब reasoning की मैं आपके साथ डिस्कस कर ही रहा हूँ और, और भी सारी सीरीज़ हैं, आप PLAYLIST में जाके वहाँ पर देख सकते हैं। वीडियो का लिंक के लिए और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। reasoning के लिए तो ज़रूर जुड़िएगा, क्योंकि यहाँ से जो भी होने के बाद में क्वेश्चंस मैं आपको अवेलेबल करवाऊंगा वो टेलीग्राम पर ही पीडीएफ अवेलेबल होगी। Facebook page पर आप हमसे जुड़ सकते हैं, अपनी क्वेरीज बता सकते हैं। अदर सोशल मीडिया हैंडल पर जुड़ने के लिए लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने टॉपिक को, टॉपिक का नेम है letter, letter and number series. तो number series, letter and number series को अगर हिंदी में बोलें तो बाईलिंगुअल मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करूँगा। तो सबसे पहले हम क्या है इसको डिस्कस करते हैं। तो संख्या, संख्या और संख्या और अक्षर, अक्षर श्रृंखला, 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 ठीक है, ओके। तो ये किस तरह का टाइप्स होता है, एक प्रारूप होता है, इसके अंदर एक टाइप होता है, एक पैटर्न होता है इन क्वेश्चंस को करने का। तो सबसे पहले उन्हीं पैटर्न्स के बारे में हम डिस्कशन करते हैं। तो क्या होता है कि एक पैटर्न होता है, सेम नंबर रिपीट हो रहा होता है या फिर कुछ अलग-अलग नंबर्स के ग्रुप होते हैं, या फिर अक्षर जो नंबर्स होंगे उसके ग्रुप होंगे या फिर लेटर्स के ग्रुप होंगे। तो उन ग्रुप का एक पैटर्न होगा, उस पैटर्न के आधार पर इन क्वेश्चंस को दिया जाता है और ये देखा जाता है कि विद्यार्थी की तेज़ी कितनी है, मतलब कितना फास्टली वो उसको सॉल्व कर सकता है, गणना कर सकता है, परीक्षण कर सकता है, या अक्षर के बीच में संबंध स्थापित कर सकता है, निर्धारण कर सकता है कि क्या-क्या अक्षर अगर काम में आए। तो एक पैटर्न दिया हुआ होगा हमें, एक फिक्स पैटर्न होगा, उस पैटर्न को अगर फॉलो करेंगे तो वो क्वेश्चंस ईजी गोइंगली आपको हो जाएंगे। अगर फास्टली करना है तो आपको पैटर्न या प्रतिरूप जो दिया हुआ होगा उसको फॉलो करना होगा, सबसे पहली बात, ठीक है। इन क्वेश्चंस को करना बहुत ही ईजी होता है, ज़्यादा आपको टाइम भी कम लगेगा, ईजी गोइंग से आप इनको कर सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि कुछ ट्रिक्स ध्यान रखनी होंगी, वो मैं आपको यहाँ पर डिस्कशन करूँगा, तब मैं आपको बता ही रहा हूँ साथ ही साथ। और इसके अंदर हम टेस्ट कर सकते हैं, तीव्रता से करने के लिए टेस्ट, टेस्ट कर सकते हैं कि भाई ये वाला काम में ले सकते हैं, तो आपको ट्राई तो करना ही होगा, इट्स ओके, ठीक है। सेकेंड ऑफ ऑल आपको फास्टली करना होगा, कैलकुलेशन बहुत फास्ट होनी चाहिए, स्क्वायर हुए, किसी भी नंबर के स्क्वायर हुए, क्यूब हुए, वो आपको याद रहने चाहिए। तो आपका काम एक्सेट्रा वो आपका काम बहुत फास्ट कर देंगे। साथ ही साथ आपको मैथमेटिकली जो ऑपरेशंस होते हैं, ऑपरेशंस का मतलब कहने से ये होगा कि हमें addition, addition, subtraction, divide, multiply बहुत फास्टली तरीके से होना चाहिए, ठीक है। तो आपको इजी गोइंगली ये पैटर्न वाले क्वेश्चंस होंगे वो सॉल्व हो जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला पैटर्न कि कितने पैटर्न होते हैं उनको एक बार डिस्कस करते हैं। जो श्रृंखला होती है, श्रृंखला के आधार पर जो पैटर्न होते हैं वो पैटर्न तीन तरह के होते हैं इसमें क्वेश्चंस के पैटर्न। तो तीनों तरह के पैटर्न्स के ऊपर तीन तरह में विभाजित किया गया है। तो तीन पैटर्न होते हैं। सबसे पहला होता है अंक श्रृंखला, नंबर्स, या फिर आ, कह सकते हैं कि नंबर्स ही बोलेंगे इसको मेरे अकॉर्डिंग भी, और कि अगर आप देखोगे तो नंबर्स बोलेंगे। और दूसरा जो श्रृंखला होगी अक्षर श्रृंखला, तो वो लेटर्स वाली हो जाएगी। लेटर्स के फॉर्म में जो भी आएंगे वो लेटर्स के फॉर्म में आएंगे, वो लेटर सीरीज हो जाएगी, नंबर सीरीज हो जाएगी। और मिश्रित या फिर विविध मतलब मिक्स्ड में जो भी आएगा वो वहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे, मिक्स्ड वाले को, ठीक है। इसके अंदर भी हम टाइप से डिस्कशन करेंगे कि फर्स्ट लेंगे और फर्स्ट के अंदर भी मैं आपको थ्री फोर टाइप्स बताऊंगा, टाइप्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे तो फास्टली आपको समझ में आएगा। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट स्लाइड लगाता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड में सबसे पहला था अंक या संख्या श्रृंखला, नंबर जो है नंबर सीरीज। नंबर सीरीज में कुछ रूल्स हैं वो फॉलो करते हैं। अगर ये रूल्स अगर आप टेस्ट करोगे उसके ऊपर तो आपको पता लग जाएगा कि पहला क्वेश्चन अगर इसके ऊपर बेस्ड है तो फटाक से आपको वो वाला चीज़ फॉर्म में कर लेना है। देखिए, यदि कोई श्रृंखला के अंक या संख्या साधारणतः मतलब नॉर्मली अगर वो अंक बढ़ रहे हैं, सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर अगर बढ़ रहे हैं, एक सीरीज दी हुई है, वन से टू हो गया, टू से थ्री होता है, थ्री से फोर, फाइव, सिक्स, तो कंटिन्यूटली हम देख रहे हैं कि ये सीरीज़ क्या हो रही है, बढ़ रही है, वन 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 इसमें क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। तो आपको क्या पता लगा यहाँ पर बढ़ रही है, सर सतत बढ़ रही, कंटिन्यूस बढ़ रही है, साधारणतः दर से बढ़ रही है, तो उसमें क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। सबसे बड़ी चीज़ आपको पॉइंट से बता दिया है कि आपको पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसमें ये स्मॉलली अगर आप लगाओगे तो आपको पता लग जाएगा कि इसमें क्या हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट में देखते हैं, नेक्स्ट वाला क्या कहता है। नेक्स्ट वाला कहता है कि अगर इसी तरह अगर घटे, इसी तरह अगर घट रहा है तो उसमें क्या हो जाएगा, घटाव हो जाएगा, मतलब सब्सट्रैक्शन हो जाएगा। यहाँ पर एडिशन होगा, एडिशन, और वहाँ पर सब्सट्रैक्शन हो जाएगा, सब्सट्रैक्शन हो जाएगा, ठीक है। अगर ये थोड़ा ऊपर नीचे हो गया, ये फर्स्ट पॉइंट ही होगा, ठीक है। यदि काफ़ी तीव्र गति से, तीव्र से, से घट रही है, मतलब कोई संख्या है या श्रृंखला है, वो क्या है, काफ़ी स्पीडली उसको क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रही है, बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है, बढ़ रही है, तो उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर मल्टीप्लाई होगा, मल्टीप्लाई के आधार पर हो रहा होगा, मल्टीप्लाई हो रहा होगा, या फिर उसके अंदर वर्ग हो सकता है या धनात्मक घात, या तो स्क्वायर हो सकता है या क्यूब हो सकता है।
इसमें देखना होगा वो आपको टेस्ट करके, और या इसके अलावा या फिर जोड़ा या घट घटाया भी जा सकता है। इसमें दोनों चीज़ें बताई गई है, तो वो आपको क्वेश्चंस हम आगे करेंगे उसके ऊपर बेस्ड होगा, ठीक है। काफ़ी तीव्र गति से अगर घट रही है, अगर काफ़ी फास्टली अगर वो घट रही है तो उसके अंदर भाग पर आधारित है, मतलब या डिवाइड हो रहा है इसकी, या इसके अलावा क्या हो सकता है उसमें घटाया भी जा सकता है। अगर डिवाइड, अगर एक साथ सब्सट्रैक्ट नंबर डिक्रीज हो रहे हैं, ठीक है, तो उसके अंदर ये सारी चीज़ें भी काम में आएगी। यदि सीरीज के अंत अंक तीव्र गति से, तीव्र गति से पहले तो बढ़े, मतलब पहले तो इंक्रीज हो रहे हैं उसके बाद में डिक्रीज हो रहे हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, कंटिन्यूली हमको अगर बढ़ रहे हैं तो गुणा हो रहा है और घट रहे हैं तो भाग हो रहा है। आपको ये दोनों यहाँ पर ट्राई करके देख लेना चाहिए। ईजी गोइंगली मैं आपको यहाँ पर बता चुका हूँ कि क्या क्या चीज़ें कहाँ पर काम में ली जा सकती है। इंक्रीज हो रही है तो आपको क्या कर देना है, एडिशन करना है, डिक्रीज हो रही है तो सब्सट्रैक्शन कर देना है। अगर फास्टली बढ़ रहा है तो मल्टीप्लाई हो रहा है, स्क्वायर हो सकता है, क्यूब हो सकता है, और फास्टली अगर घट रहा है तो वहाँ पर डिवाइड हो सकता है, उसके अलावा घटा हुआ भी जा सकता है, सब्सट्रैक्ट भी हो सकता है। यदि अंकों की, अंक जो होते हैं वो तीव्र गति से गति से पहले बढ़ते हैं और फिर घटते हैं, मतलब पहले इंक्रीज होंगे फिर डिक्रीज होंगे, तो वहाँ पर क्या हो सकता है कि आपको पहले मल्टीप्लाई भी हो सकता है, डिवाइड भी हो सकता है। अगर इस सीरीज में अंक तीव्र गति से क्या हो, पहले घटे और फिर बढ़ जाएं, मतलब उल्टा हो गया, पहले क्या हो जाए डिक्रीज हो और फिर इंक्रीज हो, तो उसके अंदर क्या हो सकता है, क्रम से जोड़ा भी जा सकता है और घटाया भी जा सकता है। अगर बढ़ेंगे, अगर तीव्र गति से बढ़ रहे हो तो जोड़ भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। ये चारों रूल्स मेरे हिसाब से आपको समझ में आए होंगे, आई होप, आई होप यहाँ से समझ में आएंगे। तो ये चारों चीज़ें अगर आप पढ़ते हो साथ का साथ में तो आपको समझ में आ जाएगी कि हमें कौन सा रूल फॉलो करना चाहिए और कौन सा नहीं करना चाहिए इस सीरीज़ में, ठीक है। इसके साथ में मैं एक और चीज़ देखता हूँ, इसके साथ में एक और चीज़ ये देखते हैं कि हम यहाँ पर कुछ टाइप्स के बारे में डिस्कशन करते हैं कि इनके कुछ टाइप हो सकते हैं इन क्वेश्चंस के। तो मैं आपके साथ वही टाइप्स डिस्कशन करता हूँ। सबसे पहले किसी भी श्रृंखला का अगर दिया जाए, किसी भी श्रृंखला, मैं थोड़ा साथ साथ में लिखता भी जाऊँगा ताकि आप बोर ना हो, सारी चीज़ें अगर टाइप की हुई रहेगी तो उसमें देखने में भी ऐसा लगता है कि क्या कर रहे हैं ये, ठीक है। अगर क्या हो कि श्रृंखला पूरी करना हो, मतलब अगर आपको क्वेश्चंस दिया हुआ, मैं क्वेश्चन भी आपके साथ में, एग्जांपल भी आपके साथ में डिस्कस करूंगा कि अगर सबसे पहले यही कहा जाए कि अगर क्वेश्चन वाचक हो या फिर उसमें फिलिंग द ब्लैंक्स दे दिया हो और आगे का नंबर पूछा हो, मतलब कंटिन्यूली बोला हो कि इसको फिल कीजिए या फिर पूरा कीजिए, ये मैं एक क्वेश्चन आपको इसमें लिख देता हूँ, कलर चेंज ले लेता हूँ थोड़ा सा। हम्म, देखिए अगर एक सीरीज लिख ली है, सीरीज लिखी है वन फाइव टेन सिक्सटीन और ट्वेंटी थ्री थर्टी वन, अगर ये सीरीज़ दी है और इसके अंदर बोल दिया नेक्स्ट जो है वो वैल्यू क्या होगी, तो आपके पास चार ऑप्शन भी दे देंगे, चार ऑप्शन भी दे देंगे ए बी और सी। ऑप्शन में चलो मैं वो भी दे देता हूँ वैल्यू भी, ऑप्शन में वैल्यू हो जाएगी थर्टी एट, फिर दे देते हैं इसमें वैल्यू फोर्टी, फिफ्टी और थर्टी टू।
ठीक है, अब इन चारों की वैल्यू भी दे दी। अब इसका क्वेश्चन का आंसर निकालना है तो आप क्या करोगे, फिल पूरी करनी है। पहला आपको टाइप बता रहे हैं, टाइप के अंदर मैं क्वेश्चंस और भी डिस्कशन कर दूंगा ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आए। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे हम वन से फाइव हो रहा है, फाइव से टेन हो रहा है, तो एक सर्कुलेटली हम देखते हैं कि क्या हो रही है, सीरीज़ एक कंटिन्यू स्पीड में बढ़ रही है, कंटिन्यू स्पीड में तीव्र गति से बढ़ रही है। फर्स्ट वाला फॉलो होता है, देखो यहाँ पर फर्स्ट वाला यहाँ पे क्या कह रहा है, अगर फास्टली यहाँ पर तीव्र गति से क्या हो, अगर पहले बढ़े, अब इसमें ये वाली कंडीशन तो आ ही नहीं रही है, सिर्फ तीव्र गति से बढ़ रही है, बढ़ने में क्या होता है, गुणा होता है, गुना होता है, तो यहाँ पर गुना भी हो सकता है, पर आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने लेवल पे इसको इसको थोड़ा सा सॉल्व करके देखना है कि वन से, एक बार मैं क्वेश्चन को सॉल्व सॉल्यूशन के लिए लिख लेता हूँ। वन से क्या करना है, वन से फाइव हो रही है, फाइव से टेन हो रही है, टेन से सिक्सटीन हो रही है, सिक्सटीन से ट्वेंटी थ्री हो रही है, ट्वेंटी थ्री से थर्टी वन हो रही है। तो वन से फाइव के बीच में अगर ऐड किया जाए तो फोर मार्क्स ऐड करता हूँ तो फाइव आ जाते हैं। फाइव से टेन में अगर मैं फाइव ऐड कर देता हूँ तो टेन आते हैं। इजी गोइंग है, इसमें मैं कुछ नया नहीं बता रहा या फिर कुछ इतना इजी भी नहीं है, इतना हार्ड भी नहीं है कि इसमें आप सोच नहीं सकते। यहाँ पर सीधा ही हो रहा है कि एडिशन हो रहा है, तो यहाँ पर वो रूल फॉलो नहीं होगा क्योंकि फास्टली नहीं बढ़ रहा है, यहाँ पर कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, साधारणतः धीरे धीरे बढ़ रहा है नंबर, एक बड़ा चेंज नहीं आ रहा है कि वन डिजिट से सीधी टू डिजिट आ रही है, टू डिजिट से सीधी थ्री डिजिट आ रही, तो वो चीज़ नहीं हो रही। तो यहाँ पर ये चीज़ देखना है आपको कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। सबसे पहले क्वेश्चन को ही आपको एनालिसिस टाइप में आपको एनालिसिस करना है कि क्वेश्चन ये चीज़ आप फुलफिल करवाना चाह रहा है, तो आपको सबसे पहले वो चीज़ देखनी है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर इसी सीरीज़ के अगर कंटिन्यू देखता हूँ तो यहाँ पर एक और अगर आगे ऐड कर दें, नाइन अगर इसमें ऐड कर दें तो मेरा आंसर आता है फोर्टी। आई होप मेरा आंसर यहाँ पर सी में जा रहा है और मेरे हिसाब से ये आंसर सही भी है, ठीक है, करेक्ट भी है, सी इसका आंसर करेक्ट रहेगा क्योंकि यहाँ पर कंटिन्यूली ये बढ़ रही है पर इसमें एडिशन हो रहा है वन वन का, तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, आंसर मेरा जाएगा फोर्टी। आई होप आपको ये समझ में आया होगा माई अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर अगला क्वेश्चन इसके साथ में देखें, अगला अगर टाइप देखें या फिर इसी के अंदर एक और क्वेश्चन देखते हैं, तो मैं यहीं आपको एक और क्वेश्चन दे देता हूँ, इसी के साथ एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक क्वेश्चन और देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं एग्जाम्पल के टाइप में। अगला एग्जाम्पल है एग्जाम्पल नंबर सेकंड। अगला एग्जाम्पल नंबर सेकंड में अगर एक क्वेश्चन लें कि एक छोटी सीरीज ले लेते हैं जिसमें आपको समझ में भी आएगा, थोड़ा अच्छा भी लगेगा इस क्वेश्चन को करने में। एक नंबर है फोर फाइव नाइन eighteen, thirty four. अगर ये नंबर दिया हुआ और अगला नंबर अगर हमसे पूछता है तो अब आप यहाँ पर देखिएगा कि क्वेश्चन क्या हो रहा है, क्वेश्चन एक फ्लो में बढ़ रहा है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से देखेंगे तो आपको कुछ अलग चीज़ भी दिखाई देगी। पहले मैं इसी क्वेश्चन के ऑप्शंस दे देता हूँ, क्योंकि ऑप्शंस से थोड़ा सा माइंड डेवलप हो जाएगा कि इसमें क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता, ठीक है। ऑप्शन होता है fifty three, forty three, forty nine, fifty nine. I hope आपको थोड़ा बहुत समझ में आ चुका होगा अभी तक कि इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है। फिर भी मैं सॉल्यूशन आपके साथ डिस्कस करता हूँ। पेन का इंक चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर अब अगर हम देखें तो इसके अंदर क्या हो रहा है, हम्म, ये नहीं बैठेगा इसको, हम्म, four five nine eighteen twenty four. अब इसको कंसिस्टेंसली देखते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, वन ऐड हो रहा है, ठीक है। इससे आगे देख रहे हैं तो यहाँ पर फोर ऐड हो रहे हैं। अगर इसके आगे देख रहे हैं तो यहाँ पर कितने ऐड हो रहे हैं, नाइन ऐड हो रहे हैं। और इसके यहाँ से यहाँ देख रहे हैं तो कितने ऐड हो रहे हैं, सिक्सटीन ऐड हो रहे हैं। तो आई होप आपके माइंड में थोड़ा सा कुछ ना कुछ क्लियर हुआ होगा। और इसी को अपन क्या कहते हैं कि वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर। यहाँ पर कुछ ना कुछ माइंड में बिल्ड हुआ है आपके इस क्वेश्चन को समझने के साथ साथ कि अगर अपन इस तरह से सोचें तो क्वेश्चन की अगली स्टेप क्या बनेगी। अगली स्टेप यहाँ पर बन सकती है ट्वेंटी फाइव ऐड कर दूं, अगर इसके अंदर ट्वेंटी फाइव ऐड कर देता हूँ तो फाइव का स्क्वायर बन जाएगा। सीधा भी मैं बोल सकता था कि फोर के बाद फाइव आएगा तो फाइव का स्क्वायर बनेगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है, ट्वेंटी फाइव अगर इसमें जोड़ते हैं तो क्या हो जाएंगे फिफ्टी नाइन। आई माई आंसर जो आएगा फिफ्टी नाइन के साथ जाएगा, ये मेरा करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा फिफ्टी नाइन। आई होप आपको यह भी क्वेश्चन समझ में आया होगा। थोड़ा सा और इसके अंदर अगर देखना चाहें, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं ताकि आपको और भी कोई डाउट हो तो वो क्लियर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं, next example number third. Example number third क्या कहते हैं कि एक सीरीज हमको दे रखी है एट ट्वेंटी सेवन, साथ में दे रखा है सिक्सटी फोर, वन ट्वेंटी फाइव और वन सिक्स, वन हंड्रेड सिक्सटीन, और नेक्स्ट जो है वो हमको फाइंड करना है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को भी अगर एक बार सिनेरियो में देखते हैं, इनके तीन ऑप्शंस दे देते हैं, चार ऑप्शंस जो हैं ऑप्शन दे देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन आपको दे देते हैं four thirty four, three twenty one, और थ्री फोर्टी थ्री या फाइव फोर्टी थ्री। साथ में आपको यह चीज़ देखनी है कि अब ये क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है कि कंटिन्यूली आप देखोगे नंबर क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। तो हम अपने लॉ की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक लॉ पढ़ा जिसके अंदर हमने पढ़ा कि यहाँ पर क्या हो, तीव्र गति से क्या हो अगर बढ़ता है, तीव्र गति से अगर पहले बढ़े, सॉरी तीव्र गति से यहाँ पर बढ़ता है, अगर संख्या की सीरीज या श्रृंखला जो है वो तीव्र गति से बढ़ती है तो गुणा पर आधारित हो सकता है या वर्ग हो सकता है या धनात्मक घन हो सकता है। साथ ही साथ या तो पहले जोड़ा जाएगा या घटाया जाएगा, ठीक है। इसी को, इसी लाइन को यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू एक्सप्लेन किया जा रहा है कि एक्सप्लेन करने से पहले आपको यहाँ पर एक थोड़ा सा सोचना होगा कि एट के बाद सीधा ट्वेंटी सेवन, मतलब वन के बाद सीधी टू डिजिट आ रही है, टू डिजिट के बाद भी बड़ा उछाल देखने को मिल रहा है, बड़े उछाल के बाद थ्री डिजिट आ गई, थ्री डिजिट में भी उसके बाद बड़ा उछाल देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, थोड़ा सा आइडिया अपन देखते हैं। तो यहाँ पर मुझे देखने से यह पता लग रहा है कि थ्री जो होता है वो किसका क्यूब होता है, थ्री होता है टू का क्यूब, ठीक है। ट्वेंटी सेवन जो होता है वो थ्री का क्यूब होता है और सिक्सटी फोर जो होता है वो फोर का क्यूब होता है और वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो होता है वो फाइव का क्यूब होता है और सिक्स का क्यूब वन हंड्रेड सिक्सटीन होता है। अब इसी के अंतराल में अगर अपन सेवन का क्यूब देखें तो सेवन का क्यूब क्या होता है, three forty three, three forty three होता है, थ्री फोर थ्री मतलब थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री। तो यहाँ पर मेरा आंसर यहाँ से सेवन के क्यूब के साथ जाएगा, सेवन का क्यूब जो होगा थ्री फोर्टी थ्री होगा, तो यहाँ मेरा आंसर थ्री फोर्टी थ्री के साथ जाएगा। यहाँ पर आपको आई होप यहाँ पर रूल्स के साथ में जो हमने क्वेश्चंस किए हैं वो आपको समझ में आए होंगे। इसके साथ अगर आप एक चीज़ और सीखना चाहते हैं तो आपको क्यूब याद होने बहुत ज़रूरी है। स्क्वायर और क्यूब मैंने आपको पहले ही बताया, इसी क्लास के अंदर मैं इसी टाइप के साथ में आपको स्क्वायर और क्यूब्स एक बार वापस लर्न करवा देता हूँ ताकि आप उसको याद कर सकें और आने वाले क्वेश्चंस जो होंगे इसके अंदर वो इसी टाइप के होंगे। वैसे और भी अलग-अलग क्वेश्चंस टाइप्स के मिलेंगे, मैं आपको उसके साथ भी एक्सप्लेन करूँगा। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले थोड़ा सा इनके बारे में डिस्कशन कर लेता हूँ, स्क्वायर और क्यूब कैसे निकालते हैं या फिर उनको याद भी कर लें तो अच्छा ही रहता है। सबसे पहले आपको एक चीज़ ये ध्यान होनी चाहिए, प्राइम नंबर। यहाँ पर कुछ ऐसे बेसिक डिस्कशन कर रहा हूँ जिससे आप इस लेटर सीरीज या इसको डिस्कशन कर सकते हैं इजी गोइंगली। और इसके बाद हम आगे चलेंगे, एक बार छोटा-छोटा सा रिकैप करेंगे, उसके बाद में अपन पूरा, मैं मेरे हिसाब से यहाँ से अपन बेसिक के साथ ही चलेंगे। तो बेसिक अगर करना है तो आपको कंटिन्यूली बना रहना होगा मेरे साथ और थोड़े-थोड़े अंतराल में आपको सारी वीडियोस मिलेगी तो आप उसको भी यहाँ पर कैच, कैच थ्रू करते रहेंगे। आज अपन स्क्वायर और क्यूब के साथ इसको फिनिश कर देंगे। यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दे दूंगा और कुछ क्वेश्चंस और भी कर लेंगे तो आप उनके साथ में कीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। आई होप फिर भी नहीं आता है तो फिर अगले वाले वीडियो में अपन इसको ज़्यादा डिस्कशन करेंगे अच्छे से। सबसे पहले प्राइम नंबर्स के बारे में पता होना चाहिए आपको। प्राइम नंबर्स जो होते हैं, प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? प्राइम नंबर्स के अंदर आपको सब ये पता होता है कि वो नंबर्स जो मल्टीपल में ना हो, ठीक है, मल्टीपल में ना हो या फिर मल्टीप्लाई करने पर नहीं कैरी करते हो, या फिर मल्टीप्लाई होता है पर उसके साथ में जिसे हिंदी में अभाज्य संख्या कहते हैं, उसके टुकड़े नहीं होते हैं, ठीक है ना, फैक्टर्स नहीं हो सकते, तो उन नंबर्स को बोलते हैं। तो यहाँ पर प्राइम नंबर टू होता है, फाइव थ्री होता है, फाइव होता है, सेवन, इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन, सेवनटीन, जो डिविजिबल नहीं है वो सारे नंबर यहाँ पर प्राइम नंबर में आ जाएंगे, जो एक वन टाइमली टुकड़े ना हो उनके, ठीक है। ये यहाँ पर होता है प्राइम नंबर। सेकंड आपको अगर पता हो तो भाज्य संख्या है जिन्हें बोलते हैं कंपोजिशन नंबर, ठीक है। कंपोजिशन नंबर्स के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ये दोनों चीज़ें ध्यान होनी बहुत ज़रूरी है। कंपोजिट नंबर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? कंपोजिट नंबर्स वो होते हैं जिनका हम क्या कर सकते हैं, भाग दे सकते हैं या जिनके टुकड़े हो सकते हैं। तो फोर, सबसे पहले फोर आएगा, फिर सिक्स आएगा, एट, नाइन, टेन, ट्वेल्व, बची हुई सारी संख्या यहाँ से बची हुई सारी संख्या जो है वो यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है ना। फोर्टीन, पर इसमें बची हुई में भी कुछ संख्याएं फिफ्टीन हुआ जैसे, क्योंकि फिफ्टीन के टुकड़े हो सकते हैं तो ये भी आएगा। सेवनटीन, एट, सिक्सटीन, सेवनटीन नहीं आएगा, eighteen, twenty, twenty one and so on continue. इस तरह से जिनके टुकड़े हो सकते हैं वो सारे number composite, composite number, composite number के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। इसके साथ में अब देखते हैं हम स्क्वायर और स्क्वायर रूट। तो स्क्वायर और स्क्वायर रूट को अपन यहाँ से देखते हैं कि स्क्वायर रूट क्या होते हैं। सबसे पहले स्क्वायर रूट को यहाँ डिस्कशन कर लेते हैं। Square root, square root number ये याद होने ज़रूरी हैं क्योंकि इनमें क्वेश्चंस के अंदर सीधा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है और थोड़ा सा घुमा कर भी पूछ सकता है। तो वन का तो वन ही होता है, टू का क्या हो जाएगा फोर, साथ में क्यूब भी हो सकता था पर मैं बताना ही पॉसिबल है कि अपन अच्छे से समझ रहे हैं तो सारी चीज़ें समझ लें, नहीं तो मैं यहाँ पे वन से तो बताता भी नहीं, ठीक है। टू का नाइन, फोर का सिक्सटीन, फाइव का ट्वेंटी फाइव और सिक्स का क्या हो जाएगा सिक्स थर्टी सिक्स, सेवन का फोर्टी नाइन, एट का एट का सिक्सटी फोर, नाइन का एटी वन और टेन का हंड्रेड। ये स्क्वायर्स होते हैं। इसी के पैरेलल में मैं यहाँ पर इलेवन ट्वेल्व के भी लिख देता हूँ। इलेवन का क्या हो जाएगा, इलेवन का यहाँ पर हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी वन, पैरेलल में अपन ट्वेंटी वन का भी लिख देते हैं क्योंकि ट्वेंटी वन तक तो याद होना ही चाहिए मेरे हिसाब से। क्वेश्चंस अगर करने हैं आपको तो यहाँ तक थर्टी वन तक भी याद रखिए, मेरा कहना तो ये रहेगा। क्वेश्चंस अगर आप करते रहेंगे तो इजी गोइंग में याद हो जाएगा। ट्वेंटी वन का हो जाएगा फोर फोर वन और थर्टी वन का हो जाएगा नाइन सिक्स वन। थोड़ा सा है पर याद कर सकते हैं अपन। इसमें कलर चेंज कर देता हूँ मैं ताकि ठीक है, ट्वेल्व का आपको पता ही है वन फोर फोर होता है, और ट्वेंटी टू का जो हो जाएगा वो हो जाएगा फोर एट फोर होता है, और थर्टी टू का जो होता है वो क्या होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर स्क्वायर होते हैं ये सारे, ठीक है। इसके बाद में थर्टीन का क्या हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन, और ट्वेंटी नाइन का क्या हो जाएगा one hundred, five hundred twenty nine, और थर्टी थ्री का क्या हो जाएगा one hundred, one thousand eighty nine, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा, ठीक है। एक चीज़ मैं पीछे वाले में बताना भूल गया कि एक जो नंबर होता है ना तो भाज्य होता है ना अभाज्य होता है, तो वहाँ पर आपको नोट करके रखना है कि एक जो नंबर होता है वन जो होता है वो ना तो डिविजिबल होता है, ना तो कम, आ, आ, क्या बोलते हैं प्राइम नंबर होता है, और ना कंपोजिट नंबर होता है, ठीक है। कंपोजिट नंबर भी नहीं होता है और प्राइम नंबर भी नहीं होता है। यहाँ पर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का क्या होता है, ट्वेंटी फोर का होता है वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, जस्ट इसका उल्टा, ठीक है ना, दोनों नंबर उल्टे हो जाएंगे वही हो जाएगा। यहाँ पर twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, continue हम इसी को पहले कर लेते हैं। तो फाइव का तो टू फिफ्टी, टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, और सिक्स का होता है two hundred fifty six, seven का होता है टू हंड्रेड एटी नाइन, और ट्वेंटी एट का हो जाएगा, sorry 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 इसमें हो गया, गलती कर दी है बार, यहाँ पर ये गलती हो गई, मेरे को इलेवन ट्वेल्व लिखना था, ठीक है। ये है वन, ये वन, ठीक है। यहाँ पर एटीन का हो जाएगा three hundred twenty four, nineteen का हो जाएगा two, three hundred thirty, sixty one, और ट्वेंटी का हो जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है। यहाँ तक आई होप आपको समझ में आया होगा। थर्टी का जो हो जाएगा सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, थर्टी, थर्टी का हो जाएगा नाइन हंड्रेड, और फोर्टी का सिक्स हंड्रेड। ये तो आपको यहाँ तक पता ही है। साथ ही साथ अगर हम इसको देखें तो कुछ ट्रिक्स के साथ अगर याद कर लेते हैं तो ट्वेंटी फाइव के जो होंगे और थर्टी फाइव का जो होगा, थर्टी फोर और थर्टी ट्वेंटी फोर का तो अपन यहाँ पर अभी देख लेंगे। हाँ, तो ट्वेंटी फोर का क्या हो सकता है, ट्वेंटी फोर का सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, और जस्ट इससे ही हो जाएगा twelve, twelve twenty five, one one thousand two hundred twenty five, two hundred twenty five just देख लीजिएगा, ठीक है ना, वन ही आगे लग रहा है। ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव के अंदर देखते हैं तो फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स और थर्टी फाइव का जो हो जाएगा वो हो जाएगा one one thousand one fifty six. ठीक है, यहाँ पर अब ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन, सात का साथ यहाँ पर thirty six, thirty seven, thirty eight और thirty nine, thirty six, thirty six, thirty eight, thirty nine. यहाँ पर ये देखते हैं थर्टी सिक्स का क्या होता है, थर्टी सिक्स का होता है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स और उसमें हो जाएगा थर्टी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में हो जाएगा सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स के अंदर हो जाएगा one thousand twenty, one thousand two hundred ninety six. ठीक है, और ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन और थर्टी सेवन का हो जाएगा one thousand three hundred thirty nine, sixty nine. ठीक है, सिक्सटी नाइन यहाँ पर आ, हो जाएगा। फिर एटीन, ट्वेंटी एट का क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट का सेवन हंड्रेड एटी फोर और इसमें हो जाएगा one thousand four hundred forty four और ट्वेंटी नाइन का क्या होता है एट हंड्रेड फोर्टी वन और थर्टी नाइन का हो जाएगा one hundred fifty, one thousand fifty hundred twenty one. I hope आपको यहाँ तक ये भी समझ में आया होगा स्क्वायर रूट को किस तरह से ये आपको लर्न करनी होंगे, क्योंकि इसके बगैर काम नहीं बनेगा। क्यूब, क्यूब आपको ट्वेंटी तक याद कर लेना है और स्क्वायर जो है वो फोर्टी तक याद कर लेना है। तो यहाँ पर क्यूब हमने कर लिए, अब हम करते हैं स्क्वायर। स्क्वायर कर लिए, अब करते हैं क्यूब। क्यूब तो हमें ट्वेंटी तक ही लर्न करने हैं, तो क्यूब भी मैं आपको लिखा देता हूँ एक बार। फर्स्ट टाइम मैं मेरे हिसाब से आपको लिखा देता हूँ, फिर आप अपने हिसाब से लर्न कर लीजिएगा। ठीक है, क्यूब, क्यूब जो है, क्यूब भी आपको लर्न करने होंगे। वन का तो आपको पता ही है वन ही होता है। टू का जो है वो टू का एट हो जाएगा, थ्री का ट्वेंटी सेवन होता है, फोर का, फोर का सिक्सटी फोर, फाइव का वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, सिक्स का, सिक्स का क्या होता है one two hundred sixteen, seven का थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, एट का फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, नाइन का सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन और टेन का वन थाउजेंड। फिर इलेवन का देखते हैं, इलेवन का क्या हो गया वन थ्री थ्री वन, इजी है। ट्वेल्व का होता है वन सेवन ट्वेंटी एट, ठीक है, वन सेवन ट्वेंटी एट हो जाएगा। फिर हम थर्टीन का देखेंगे तो थर्टीन का वन डिजिट ऊपर चला जाएगा, twelve twenty one ninety seven. Fourteen का जो होता है वो होता है टू सेवन फोर्टी फोर। फिर फिफ्टीन का जो होता है वो three hundred seventy five. Sixteen का जो होता है वो four zero ninety six. Seventeen का जो होता है वो four nine one three. Eighteen का जो होता है वो होता है फाइव एट थर्टी टू और नाइनटीन का जो होगा वो होगा सिक्स एट फिफ्टी नाइन और ट्वेंटी का वो हो जाएगा एट ट्रिपल ज़ीरो। ये आपको लर्न क्यूब तो करने ही होंगे, स्क्वायर बता दिए, क्यूब बता दिए और यहाँ पर मैंने प्राइम नंबर के बारे में बता दिया और कॉम्पोजिट नंबर के बारे में बता दिया, भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या के बारे में। आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा आई होप। हमने फर्स्ट वाला जो पार्ट था नंबर सीरीज, नंबर सीरीज का पहला जो पार्ट था किसी संख्या का पूरा करना, उसको हमने अभी कंप्लीट किया है। इसके अंदर भी मैं आपको फर्दर इसके टाइप्स अलग-अलग थे पर मैंने एक ही के अंदर बताए, अभी मैं उसको फर्दर भी अलग-अलग बता रहा हूँ ताकि आज एक ही पढ़ेंगे अपन, पूरा अच्छी तरीके से पढ़ेंगे ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी आप पढ़ें तो आपको ऐसा ना लगे कि फर्स्ट टाइम ही हमने अच्छा नहीं पढ़ा। मेरी तरफ से पूरा एफर्ट दिया जा रहा है आपको कि आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। इसके अंदर सब टाइप जो है, टाइप फर्स्ट का सब टाइप है, टाइप फर्स्ट हमने पढ़ा, उसका सब टाइप पढ़ रहे हैं, सब टाइप फर्स्ट, ठीक है। योग का नियम, अगर एडिशन का अगर कोई भी नंबर्स आता है तो एडिशन का नियम क्या होता है, हमने नियम पढ़ लिए हैं तो एडिशन के नियम पर ही हम क्वेश्चंस बेस्ड क्वेश्चंस करते हैं। यहाँ पर मैं क्वेश्चन ही कराऊंगा आपको ताकि इजी वे में आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए, ठीक है। एग्जाम्पल फर्स्ट लेते हैं इसी का ही, हम्म, यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल फर्स्ट में मैं आपको क्वेश्चन दे बताता हूँ, twenty four, twenty nine, thirty five और क्वेश्चन आता है फोर्टी टू, फिफ्टी और लास्ट वाला जो है वो आपको फाइंड करना है। तो आप क्या कीजिएगा, आप क्वेश्चंस मेरे साथ में देखिएगा, बस इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको इजी वे में समझ में आए। सॉल्यूशन देखते हैं, सॉल्यूशन में क्या हो सकता है, ऑप्शन दिए हुए होंगे आपको, आई होप मेरे को देने की ज़रूरत नहीं है अभी क्योंकि अपन इस चीज़ को सीख रहे हैं एडिशन को, ठीक है। आपको सबसे पहले लिख लेना है एक बार सीरीज़ को, देखने से ही पता चल रहा है कि कंटिन्यूसली बढ़ रही है। यहाँ पर फाइव ऐड हो रहे हैं, फाइव के अंदर सिक्स ऐड कर रहा हूँ और इसमें सेवन ऐड हो रहा है, फिर एट ऐड हो रहा है और अगर नाइन ऐड करूँगा तो अगले वाला नंबर आ जाएगा। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। यहाँ पर मुझे भी समझ में आ गया है कि यही आंसर होगा, फिफ्टी नाइन यहाँ पर हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। इजी क्वेश्चन था पर टाइप के अकॉर्डिंग अपन टाइप्स पढ़ रहे हैं तो मुझे क्वेश्चंस भी साथ के साथ आपको करवाने होंगे ताकि इजी गोइंगली आपको क्वेश्चन समझ में आए।
Six, ten, seventeen, twenty seven और फोर्टी। नेक्स्ट जो होगा वो क्या होगा, यहाँ से देखते हैं सॉल्यूशंस। सॉल्यूशन में सबसे पहले आपको क्या करना है, सीरीज को अच्छे से देखना है। अच्छे से देखने पे क्या पता चल रहा है कि सीरीज कंटिन्यूसली बढ़ रही है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि गैप आ रहा है, बड़ा गैप आ रहा है, नो नो चांस, चांस ही नहीं है यहाँ पे बड़ा गैप आने का। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, सिक्स से टेन जा रहा है तो फोर ऐड हो रहे हैं, यहाँ पर सीधा सेवन ऐड हो रहा है, यहाँ पर देख रहे हैं तो टेन ऐड हो रहा है, यहाँ से आगे जा रहा है तो क्या हो रहा है, यहाँ से आगे जाने पे सॉरी यहाँ पे फोर्टी हो रहा है तो यहाँ पे थर्टीन ऐड हो रहा है। एक फ्लो में देखें तो फोर में सेवन हो रहा है तो थ्री ऐड हो रहा है, फिर सेवन में टेन आ रहा है तो थ्री ऐड हो रहा है, फिर टेन में थ्री ऐड हो रहा है तो थर्टीन हो रहा है, फिर थर्टीन में अगर थ्री ऐड हो जाए तो क्या आ जाएगा सिक्सटीन, और सिक्सटीन अगर इसमें ऐड कर दिया जाए तो आंसर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। यही आपका आंसर है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा कि अगर किसी फॉर्म को बनाया जा रहा है तो उसकी सब फॉर्म भी बन रही है, सब फॉर्म को कैसे फॉलो करना है ये चीज़ मैं आपको इस क्वेश्चन में बताना चाह रहा था, ठीक है ना। आपको एक ही सीरीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है, आपको नेक्स्ट वाली सीरीज़ को भी फॉलो करना है ताकि उससे आपको आंसर निकालने में आसानी हो जाए, ठीक है। यहाँ से अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला एग्जाम्पल अगर आपके सामने लिखा हुआ हो तो आप उसको कैसे करेंगे, ठीक है। अब हम जोड़ने की हमने अगर सारे दोनों क्वेश्चंस जो हमने अभी किए थे, आई होप आपको समझ में आए हों। तो अब, अब सब्सट्रैक्ट अगर फिक्स्डली अगर कंटिन्यूसली अगर सब्सट्रैक्ट हो रहा हो तो उस सीरीज को कैसे फॉलो करें वो मैं आपको बताता हूँ। सेवेंटी टू, अगला एग्जांपल इसी पे बेस्ड है, seventy two, sixty seven, sixty three, sixty, fifty five, fifty one और अगला जो है वो आपको फाइंड करना है, ठीक है। यहाँ पर आपने सबसे पहले सीरीज़ को देखा, सीरीज़ को देखने से क्या पता चल रहा है, कंसिस्टेंसली धीरे धीरे क्या हो रहा है कि सीरीज़ डिग्नाई हो रही है, ठीक है, डिक्रीज हो रही है, डिनाई हो रही है, घट रही है, इस चीज़ को आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो हमने सबसे पहले इसको मैंने सीरीज़ को लिखा, उसी में मुझे कुछ ना कुछ समझ में आ गया। क्या आया, सेवेंटी टू से सिक्सटी सेवन हो रहा है, यहाँ से पाँच माइनस किए जा रहे हैं, फाइव को सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। अब इससे इसमें जाने में क्या हो रहा है, फोर सब्सट्रैक्ट हुआ है। यहाँ से यहाँ आने में थ्री सब्सट्रैक्ट हो गए। सिक्सटी से ट्वेंटी फाइव आने में क्या होता है, फाइव सब्सट्रैक्ट हो रहे हैं। फाइव से फिफ्टी वन होने में फोर सब्सट्रैक्ट हो रहे हैं। और अगला स्टेप क्या होगा, मतलब यहाँ तक का रूल तो फॉलो हो रहा है कि एक सीरीज सेम फॉलो कर रही है, फॉलो रूल कर रहा है, और अगली वाली भी अगर इसी तरह फॉलो करे तो आंसर आ सकता है, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पर 51 में थ्री सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ तो 48 इसका आंसर आता है और ये मेरा फाइनल आंसर भी है, ठीक है। ये आपको समझ में आया होगा आई होप, ठीक है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल नंबर सेकंड। हमने टू एग्जाम्पल्स आगे बहुत सारे एग्जाम्पल्स उस पर भी कर लिए थे, इस पर भी थोड़े बहुत एग्जाम्पल्स कर लेते हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चंस दिया हुआ हो hundred, ninety eight, ninety five, ninety one, eighty six, then next वाला निकालिए। इसी तरह से एक और क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ, two hundred, one hundred ninety eight, one hundred ninety five, one hundred ninety one, one hundred eighty six, then next वाला निकालिए। इसी की तरह का एक और क्वेश्चन बना के मैं आपको दे देता हूँ। क्वेश्चन किसी भी तरह से बन सकता है, फॉलो तो सेम ही रूल करना है ना, तो मैं आपको अलग अलग क्वेश्चंस भी बता देता हूँ। Four hundred, three hundred ninety eight, three hundred ninety five, three hundred ninety one, three hundred eighty six. अगर इतने सारे क्वेश्चंस एक साथ अगर सॉल्व करने हो तो कैसे करोगे? आंसर सॉल्यूशन देखते हैं एक बार कैसे हो रहा है। यहाँ से यहाँ जाने में क्या हो रहा है, first of all two subtract कर रहा है। यहाँ से यहाँ आने में कितने दे रहा है, थ्री सब्सट्रैक्ट कर रहा है। यहाँ से यहाँ आने में कितने सब्सट्रैक्ट हो रहे हैं, फोर। नाइन्टी वन से एटी सिक्स, फाइव सब्सट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो ये चेन चल रही है कंटिन्यूली कि अब इसके बाद में क्या सब्सट्रैक्ट हो, सिक्स। सिक्स को अगर सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ तो मेरा आंसर आ जाएगा एटी सिक्स, ठीक है। यहाँ पर भी यही रूल फॉलो हो रहा है, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। सिक्स आते क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड एटी मेरा आंसर यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर भी यही हो रहा है तो क्या आंसर आ जाएगा, थ्री हंड्रेड एटी यहाँ पर भी मेरा आंसर हो जाएगा। तो एक साथ मैंने आपको तीन चार क्वेश्चंस करा दिए और आपको समझ में भी आ गए कि सब्सट्रैक्ट में भी पता चल गया और क्वेश्चंस भी हो गए।
आई होप आपको अच्छा लगा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। इसी के अंदर ही करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या हो सकता है? अगला क्वेश्चन हम, हम्म, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन और है, example fifty, fifty, forty nine, forty six, forty one और थर्टी फोर। नेक्स्ट वाला जो है उसको आपको फाइंड करना है। हंड्रेड लगा लो, टू हंड्रेड लगा लो, फाइव हंड्रेड लगा लो, इसी नंबर सिस्टम के अंदर उसी क्वेश्चन को वापस किया जा सकता है अलग-अलग एग्जाम्पल से। तो एग्जाम्पल यहाँ पर मैं लिख ही देता हूँ आपके लिए, one hundred fifty, one hundred forty nine, one hundred forty six, one hundred forty one, one hundred thirty four, five hundred fifty, five hundred fifty nine, five hundred fifty six, five hundred fifty four, fifty, five hundred forty one, five hundred thirty five four, ठीक है। यहाँ पर nine hundred fifty, nine hundred forty nine, nine hundred forty six, nine hundred forty one, nine hundred thirty four, as same इसी में भी आपको सेम नेक्स्ट वाला जो टर्म है वो निकालना है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, पहले वन सब्सट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। फिफ्टी में वन सब्सट्रैक्ट करेंगे तो फोर्टी नाइन आ जाएंगे। फोर्टी नाइन में अगर मैंने, अ, यहाँ पर थ्री सब्सट्रैक्ट करे तो फोर्टी नाइन में थ्री सब्सट्रैक्ट करने पर फोर्टी सिक्स आएंगे। फोर्टी सिक्स में अगर फाइव सब्सट्रैक्ट करूँगा तो फोर्टी वन आ रहा है। फोर्टी वन में हम क्या सब्सट्रैक्ट कर दें तो थर्टी फोर आ जाए। फोर्टी वन में मैं सेवन सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ तो थर्टी फोर आ जाता है। तो इसके बाद में चेंज चल रही है, देखिए ऑड नंबर चले वन थ्री फाइव सेवन, अगला क्या आ जाएगा नाइन। तो यहाँ पर अगला टर्म आ जाएगा, अगर नाइन इसमें सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ तो ट्वेंटी फाइव मेरा आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह अगर इसमें भी आप करोगे तो आपके आंसर्स सारे निकल जाएंगे। कैसे करके देखिएगा, यहाँ पर आ जाएगा one hundred twenty five, five hundred twenty five, nine hundred twenty five. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अलग-अलग एग्जाम्पल्स भी दिए मैंने आपको यहाँ पर ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। एक क्वेश्चन के साथ में हमने कितने सारे क्वेश्चंस किए ये देखिएगा आप। अगला देखते हैं, अगला टाइप जो है वो मल्टीप्लाई का है। मल्टीपल नंबर कैसे होगा? मल्टीपल में आपको एक चीज़ बताई थी कि नंबर क्या होगा, फास्टली इंक्रीज होगा, ठीक है। अगला एग्जाम्पल है तो इसको देखते हैं। अगले एग्जाम्पल में आप यही चीज़ देखेंगे कि नंबर फास्टली इंक्रीज होगा। Two thirty six, twelve thirty six, one hundred eight, सात का one thirty, three hundred twenty four और नाइन हंड्रेड सेवेंटी टू साथ में अगला जो है वो आपको निकालना है।
अगला जो है वो आपको निकालना है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं क्या हो रहा है। सबसे पहले आ, इन दोनों नंबर का करके देख लो तो ट्वेल्व थ्री जा होता है, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी फोर, और थर्टी फोर के अंदर अगर अपन वापस देखें तो कभी-कभी क्या होता है ये सीरीज़ ऐसे कंटिन्यू भी होती है और कभी-कभी कंटिन्यू नहीं होती है, तो हम डिवाइड करके भी देख सकते हैं, डिफरेंस निकल सकता है, डिवाइड करके भी निकल सकता है, डिफरेंस भी निकल सकता है। तो उससे भी किया जा सकता है कि ट्वेल्व का सिक्स में सिक्स थर्टी सिक्स का ट्वेल्व में डिवाइड दिया तो आ जाएगा थ्री टाइम। फिर थर्टी सिक्स का अगर टेन, वो बहुत ही लंबा प्रोसेस है, पहले करके देखने में ही ईजी गोइंग रहेगा मेरे हिसाब से। तो, तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि यहाँ से यहाँ आने में टर्म थ्री का मल्टीप्लाई हो रहा है, नेक्स्ट वाला भी यही फॉलो हो रहा है क्या, एक बार करके देखें, क्योंकि कभी भी आ, मैं जहाँ तक compititive exam दिए हैं और दे रहा हूँ तो मुझे यहाँ तक जितना नॉलेज है कि इतना लेवल हाई नहीं पूछा जाता है सीरीज़ के अंदर, कभी भी नहीं पूछा जाता है। बिल्कुल ईजी गोइंग टू थ्री फोर, इससे ज़्यादा मल्टीपल का भी क्वेश्चन नहीं होता है। रेयर केस में फाइव सिक्स सेवन एट नाइन हो सकता है, हो सकता है, पर फाइव फोर थ्री इससे ज़्यादा मल्टीपल के लिए पूछते भी नहीं, इतना टाइम भी नहीं लगता है वहाँ पर निकालने के लिए, तो वो ईजी गोइंग पूछते हैं, तो आपको ज़्यादा वहाँ पर इतना करने की ज़रूरत भी नहीं है मेरे हिसाब से। फिर भी आप ट्राई कीजिएगा। मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन को ट्राई कर रहा हूँ, तो यहाँ पर देखते हैं थर्टी सिक्स में अगर थ्री को मल्टीपल कर दें तो थ्री सिक्स जा सिक्स थ्री जा एट, एट का सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन का एट रखा, वन कैरी दिया, थ्री थ्री जा नाइन और एक टेन, तो one hundred eight. As as well as इस क्वेश्चन का फॉलो कर रहा है। यहाँ पर फिर थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आ गया और थ्री को इससे मल्टीप्लाई कर ट्वेंटी थ्री। एज सेम पैरेलल फिर थ्री को मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो फिर वही क्वेश्चन का आंसर में फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व का वन कैरी दिया, थ्री सिक्स सिक्स और एक सेवन, सेवन थ्री थ्री जा नाइन आ रहा है। नेक्स्ट इसी तरह फॉलो हो जाए तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो हैं वो आपको सेल्फ एक बार मैं करवा रहा हूँ, एक बार आप कीजिएगा, इजी गोइंगली आपको समझ में आ जाएगा। 972, क्योंकि इसमें क्वेश्चन ऐसा थोड़ा लेवल अप हो गया है तो मैंने इसके साथ में पैरेलल में एग्जांपल नहीं दिए, नहीं तो मैं इसके साथ में और भी एग्जांपल लिख देता। यहाँ पर देखेंगे तो twenty one, two, three, six, twenty seven, twenty seven और टू और ऐड कर देता हूँ तो ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। ये मेरा आंसर हो जाएगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा two hun-, two thousand nine hundred sixteen, क्योंकि टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इसका आंसर हो जाएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, कम आया होगा, ज़्यादा आया होगा, जैसा भी आया आया होगा, ठीक है ना। आ जाएगा, धीरे धीरे आएगा। आप एक दो बार करोगे ना, एक बार कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा तो क्वेश्चंस आसानी से आपको निकलने लग जाएंगे, करने लग जाओगे आप, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है क्वेश्चन सेवन, फोर्टीन, फोर्टी टू, One hundred sixty eight, eight hundred forty, next one आपको निकालना है, ठीक है। यहाँ पर भी देखते हैं तो पहले तो धीरे धीरे बढ़ा, फिर एक लंबी उछाल, फिर उसके बाद में टू डिजिट से थ्री डिजिट और थ्री डिजिट में भी बिगेस्ट डिजिट। यहाँ पर भी हो तो मल्टीप्लाई ही रहा है। पहले मैं सीरीज़ को लिख लेता हूँ अच्छे से, ताकि कन्फ्यूज़न सबसे बड़ा यही होता है एग्जामिनेशन टाइम में, हम थोड़ा सा फास्ट करने की कोशिश करते हैं, हम सीरीज़ को ही उल्टा सीधा लिख देते हैं, ऐसा भी ध्यान रखना है, नहीं करना है। यहाँ से यहाँ आने में टू टाइम मल्टीपल हुआ है, यहाँ से यहाँ आने में अगर देखा जाए तो टू टाइम तो नहीं हो रहा है, फोर्टीन को टू से करेंगे तो नहीं आएगा, ट्वेंटी एट आना चाहिए ना, नहीं आ रहा है। अब यहाँ से फोर्टीन को अगर टू से करते हैं तो नहीं आता, अगर थ्री से कर देना तो आ जाएगा फोर्टी टू। फोर्टीन को अगर थ्री से मल्टीप्लाई कर दें फोर्टी टू आ जाएगा। अगर इसी रूल को फॉलो करें कि एक एक बढ़ रहा है तो यहाँ पर फोर से कर देता हूँ, फोर से करते हैं तो फोर एट या एट और एट वन सिक्सटीन आ रहा है, बिल्कुल कैरी कर रहा है। अगला देखते हैं, अब फाइव से कर देता हूँ तो एट फाइव जब फोर्टी, फोर्टी का ज़ीरो, फोर दिया, थर्टी, थर्टी में फोर आया, थर्टी फोर, थर्टी फोर का फोर रखा, थ्री ऊपर दिया, थ्री ऊपर दिया तो एट आ रहा है। एज वेल एज अगर अपन देखें तो वन से टू हो गया, टू से थ्री हो गया, थ्री से फोर हो गया, फोर से फाइव हो गया, फाइव से सिक्स हो जाएगा। अगर सिक्स से मल्टीप्लाई मैं इसको कर देता हूँ तो मेरा आंसर हो सकता है इसमें आ जाए, ठीक है, और आ भी रहा है। ये मेरा आंसर हो जाएगा कि एट हंड्रेड फोर्टी के अंदर सिक्स का मल्टीप्लाई करें तो आंसर आता है one four thousand forty, five thousand forty, ये इसका आंसर हो जाएगा। सॉरी बोलने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, मैं पहले ही निकाल चुका था। Five thousand forty. I hope आपको मल्टीप्लाई वाला भी समझ में आया होगा, मेरे हिसाब से समझ में आया ही है, कुछ ना कुछ तो समझ में आया ही होगा। एक और क्वेश्चन इसके साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, उसके बाद डिवाइड का देखते हैं। फिर क्वेश्चंस थोड़े थोड़े लेवल अप होते रहेंगे, क्योंकि मल्टीप्लाई में आने पे थोड़ा सा क्वेश्चंस का लेवल अप ही होता है, ठीक है। एक क्वेश्चन और है, example one two eight four fourteen, next one आपको निकालना है। ऑप्शन भी दिए हुए हैं यहाँ पर, थोड़ा सा ऑप्शन की भी यहाँ पर भरमार हो गई है। Two zero six four, one zero six four, C और डी ऑप्शन है। One zero two four, two zero two four, यहाँ पर ऑप्शन भी दिए हुए हैं। अब इसको सॉल्यूशन में देखना है। सॉल्यूशन में देखने से पहले मैं सबसे पहले सीरीज़ लिख लेता हूँ।
बड़ा डिक्रीज तो हो रहा है, यहाँ से वन से टू हो रहा है, वन हो रहा है, यहाँ से तो सीधा ही जा रहा है, यहाँ पर तो हो गया बड़ा उछाल है यहाँ पर। तो आपको पहले सोचना होगा कि इस क्वेश्चन को पुश, वीडियो को पुश करके भी सोच सकते हो आप। वैसे मैं इसको आपको क्लियर कर देता हूँ, टाइम बाउंडिंग है इसलिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि वन से टू हो रहा है, तो अगर वन में टू मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो टू आ जाएगा, और टू में अगर अपन फोर को मल्टीप्लाई कर दें तो टू फोर जा एट हो जाता है, और एट में हम फिर एट को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाए सिक्सटीन, सिक्सटी फोर हो जाएगा। सिक्सटी फोर में हम किसको मल्टीप्लाई, टू, टू से फोर, फोर से एट, एट से सिक्स। अगर मैं सिक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ या सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करता हूँ, क्योंकि जस्ट डबल हो रहा है, सॉरी बोलने में मिस्टेक हो गई, टू, टू का फोर, फोर का एट, एट से डबल सिक्सटीन। क्वेश्चन यहाँ से देखना होगा आपको कि कैसे एक स्टेप से दो स्टेप हो रहे हैं, मतलब वन टू कैरी करते हुए टू कैरी कर रहा है, तो टू का स्क्वायर, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, इस तरह से आपको देखना होगा। ये कैरी कर रहा है तो अगला टर्म जो होगा वो क्या हो जाएगा, सिक्सटीन अगर यहाँ से ऐड करेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर आएगा इसका आंसर, टू का पावर फोर, ठीक है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर इसका आंसर होगा। आई होप आपको यह भी समझ में आया होगा कि क्वेश्चन किस फॉर्म में आता है, आपको किस तरह से उसको टैकल करना है। अगर क्वेश्चंस नॉर्मली अगर फर्स्ट फॉर्म बन रही है तो फर्स्ट फॉर्म से हो जाएगा, अगर आपको लगता है कि सेकंड फॉर्म भी बन रही है तो आप सेकंड फॉर्म से कैरी कर सकते हैं। ईजी गोइंगली आपको समझ में आ जाएगा। आई होप आपको ये भी समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं। अब इसके अंदर हम एक क्वेश्चन और देखते हैं। अब क्या होता है, कभी-कभी दो नियम एक साथ चल रहे थे, जब गुणा भी हो रहा था और उसका आ, अंतर का भी नियम आ रहा था या वर्ग का भी नियम आ रहा था, एडिशन भी हो रहा है, सब्सट्रैक्शन भी हो रहा है, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं। एक क्वेश्चन है जिसके अंदर एक पद क्या होता है, एक पद अलग चलता है, दूसरा पद अलग चलता है, जो मैंने आपको कहा तीव्र गति से बढ़ना या तीव्र गति से कम होना। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर ले लेते हैं फर्स्ट, फोर, ट्वेल्व, सिक्सटीन, फोर्टी एट और साथ में लेते हैं फिफ्टी फोर, फिफ्टी टू और वन हंड्रेड। चलिए दो टर्म आपको निकालनी है, वन हंड्रेड नहीं निकालनी है आपको, ये दोनों टर्म निकालनी है। अगर दो टर्म एक साथ पूछ लेता है कि आपको ये दोनों टर्म को फाइंड करना है, फाइंड करना है या फिर इस सीरीज़ में ही फाइंड करना है, तो आप इसको कैसे करेंगे? तो आप क्या करेंगे, अगर दो टर्म एक साथ पूछ लेता है तो आपको क्या लग रहा है यहाँ पर कि फोर से थ्री ट्वेल्व, चलो ऑप्शन भी दे देते हैं, ऑप्शन नहीं देंगे इसके अंदर, आप ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे, आपको सीधा क्वेश्चन का आंसर ही सॉल्व करना है। पुश कीजिए और सोचिए थोड़ा सा कि फोर से ट्वेल्व हो रहा है, ट्वेल्व से सिक्सटीन हो रहा है, बीच में एक गैप कम आ रहा है, पर फोर से ट्वेल्व जा रहा है, ठीक है, ट्वेल्व से सिक्सटीन आ रहा है, फिफ्टी एट से थर्टी टू हो रहा है, फिर सिक्सटीन से सीधा थर्टी एट आ रहा है और फिर दोनों कम कम में ही हो रहा है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर फॉलो करते हुए देखना होगा कि फोर से ट्वेल्व, फोर से ट्वेल्व में, अब मैं इसको क्वेश्चन को वापस लिख लेता हूँ एक बार समझने के लिए। सबसे पहले आपको अपने हिसाब से सोचना होगा, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। फोर से ट्वेल्व जा रहा है तो मेरा एक दिमाग चलता है कि भाई क्या हो रहा है, सबसे पहले मल्टीप्लाई हो रहा है थ्री का, तो ट्वेल्व आ गया। ट्वेल्व के बाद सिक्सटीन आ रहा है तो अगला स्टेप अगर हम देखें तो एडिशन हो रहा है फोर का। फिर थर्टी, सिक्सटीन के अंदर अगर थ्री का मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा आता है फोर्टी एट, ठीक है। सिक्सटीन के अंदर थ्री का मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा आंसर आता है फोर्टी एट। फोर्टी एट के अंदर अगर मैं फोर ऐड कर दूं तो मेरा आंसर आता है फिफ्टी टू। फिफ्टी टू के अंदर अगर मैं, मैं क्या करूँगा, इसी रूल को फॉलो करना है, तो फिफ्टी टू के अंदर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा आंसर आ जाएगा, क्या आएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। और फिफ्टी सिक्स के अंदर अगर मैं फोर ऐड करूँगा तो मेरा आंसर आएगा, नेक्स्ट जो अगला पद निकलेगा, अगला टर्म मिलेगा, वो मिलेगा सिक्सटी, वन हंड्रेड सिक्सटी। और वन हंड्रेड सिक्सटी से अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो आगे वाले कंटिन्यू एंड सोन आप निकाल सकते हो। तो यहाँ पर मेरी जो सीरीज बनेगी वो आंसर क्या होगा, एक बार आंसर के ऊपर डिस्कस करते हैं। Four, twelve, one hundred sixteen, forty eight, fifty two, one hundred fifty six, one hundred fifty six, फिर अगला मेरा आंसर हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी। ये मेरा आंसर की सीरीज़ होगी। आई होप आपको ये समझ में आया होगा यहाँ तक कि दो पैरेलल में सीरीज़ कैसे चलेगी। अगर कैसे पता लगा मुझे, मुझे ऐसे पता लगा क्योंकि थ्री का मल्टीप्लाई करते हैं, फोर का मल्टीप्लाई थ्री से करा, थ्री के बाद में अगर कुछ नंबर ऐड हो रहा है अगर पैरेलली दोनों को देखा जाए तो एक कंटिन्यू नंबर में फोर ऐड हो रहे हैं, फोर्टी एट से फिफ्टी टू हो रहा है तो फोर ऐड हो रहा है, हंड्रेड ट्वेल्व से सिक्सटीन हो रहा है तो फोर ऐड हो रहा है, तो आगे भी यही रूल फॉलो हो जाएगा। आपको क्वेश्चन देखने के बाद में आपको वो रिदम आ जाना चाहिए, क्वेश्चन का फॉर्म समझ आ जाना चाहिए ताकि आप उसको आगे नेक्स्टली अच्छे से कर सको, ठीक है। एक क्वेश्चन और लेते हैं इसके साथ में, फिर उसके बाद में हम सीधा स्क्वायर और उसके चले जाएंगे क्यूब पे। एक एक क्वेश्चन उसका करेंगे, फिर एक कंटिन्यू मिक्स्ड में आ जाएगा और उसके बाद अपन क्लास का एंड करेंगे। यहाँ पर आज हमने पहला टाइप पूरा अच्छी तरीके से पढ़ लिया है। आई होप आपको समझ में आया होगा। इसके बाद में क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद में, आप वहाँ से जाकर अवेयर कर सकते हैं। चलिए लास्ट करते हैं इसके बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन एक एग्जांपल और लेते हैं, उसके बाद में अपन नेक्स्ट एग्जांपल पर फाइनल फिनिश पे आ जाएंगे। नेक्स्ट एग्जांपल है, अ, एक क्वेश्चन, चलिए ये कर लेते हैं। Five five six twelve sixteen, forty eight, next term आपको फाइंड करनी है। थोड़ा सा ये आता है कि दो टर्म आपको अगर क्वेश्चन मार्क के साथ दे दी जाए तो आप कैसे निकालेंगे। फाइव से फाइव, अब अपन को यहाँ पर सॉल्यूशन में देखना होगा कि क्या हो रहा है। सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पर क्या हो रहा है कि फर्स्ट और फर्स्ट के बीच में तो ज़्यादा डिफरेंस है ही नहीं, तो या तो ज़ीरो ऐड कर दो, क्या कर दो, या तो ज़ीरो को ऐड कर दो या फिर कुछ मल्टीप्लाई कर दो। पर यहाँ से मैं एक चीज़ देख रहा हूँ ना, इन दोनों में कुछ ऐड नहीं हो रहा, कुछ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, पर यहाँ से यहाँ आने में कुछ मल्टीप्लाई हो रहा है, मुझे भी लग रहा है, और यहाँ से यहाँ आने में भी कुछ मल्टीप्लाई होगा ऑब्वियसली। सिक्स से सीधा ट्वेल्व हो रहा है, डबल हो रहा है ना जस्ट। तो यहाँ पर ये रूल फॉलो कर रहा है कि फोर फाइव का फाइव में हो रहा है तो वन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो फाइव वन या फाइव आ जाएगा, और यहाँ से फाइव से सिक्स हो रहा है तो वन ऐड हो रहा है। आई होप आपको भी समझ में आ रहा होगा कि वन ऐड हो रहा है। सिक्स लिख दिया मैंने, सॉरी, इरेजर से क्लियर करता हूँ उसको, इरेजर से इसको क्लियर कर दिया है मैंने। ये देखिए आगे इसमें वन ऐड कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, फाइव से सिक्स हो जाएगा, और सिक्स के अंदर टू मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ट्वेल्व आ जाएगा। सिक्स के अंदर टू किया तो ट्वेल्व हो गया। ट्वेल्व के अंदर अगर मैं क्या करूं, अब यहाँ पर आपको देखना होगा कि ट्वेल्व ट्वेल्व से सिक्सटीन हो रहा है तो यहाँ पर क्या हो रहा है, कुछ ऐड हो रहा है, कुछ ऐड हो रहा है तो यहाँ पर फोर ऐड हो रहे हैं, तो फोर ऐड हो रहे हैं तो फोर किसका स्क्वायर होता है, क्योंकि स्क्वायर की बात है यहाँ पर, ऐड तो हो रहा है, आगे हम इस नंबर को कंटिन्यू नहीं रख सकते। यहाँ पर वन का ऐड स्क्वायर कर देता हूँ, यहाँ पर टू का स्क्वायर कर दूँ, फोर ऐड हो जाएंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा। सिक्सटीन में फिर किससे मल्टीप्लाई कर दूँ, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, ठीक है, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट। अब यहाँ से अगला स्टेप में अगले दो टर्म जो हमें लेने हैं वो यहाँ पर बन जाएंगे। यहाँ से क्या स्क्वायर कर दिया जाए या क्या क्यूब कर दिया जाए या क्या ऐड किया जाए, किसका स्क्वायर ऐड किया जाए कि अगली टर्म आ जाए। वन से टू चल रहा है, टू से थ्री होगा, ऑब्वियसली थ्री का स्क्वायर हो जाए, थ्री का स्क्वायर कर देता हूँ, थ्री का स्क्वायर करने पे नाइन आता है, नाइन को अगर इसके अंदर ऐड कर दिया तो हमारा आंसर बन जाएगा one hundred sorry fifty seven. Fifty seven fifty seven को अगर फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो सेवन एट जा सेवन फोर जा एट और एट में टू गया, टू और फोर था टू हंड्रेड ट्वेंटी, आंसर आ जाएगा one hundred seventy, one hundred seventy क्या हो सकता है इसका आंसर? थोड़ा सा इसका दिमाग लगाइए, इस क्वेश्चन को अगर थोड़ा सा देखते हैं तो क्या हो सकता है इसका आंसर, क्योंकि अगला स्टेप जो होगा वो फोर होगा। फॉलो भी रूल भी यही करता है कि वन ऐड हो रहा है तो वन का स्क्वायर कर रहा हूँ, टू ऐड हो रहा है तो टू का स्क्वायर कर रहा हूँ, थ्री ऐड हो रहा है तो थ्री का स्क्वायर कर रहा हूँ, फोर ऐड हो रहा है तो सॉरी थ्री का यहाँ पर हो गया, थ्री का स्क्वायर किया, नेक्स्ट टर्म आ गया। अब यहाँ पर क्या हो सकता है, फोर से ही मल्टीप्लाई होगा, ऑब्वियसली यहाँ पर फोर से ही मल्टीप्लाई होगा, तो सेवन फिफ्टी सेवन के अंदर फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट और two forty two hundred twenty eight, ये इसका आंसर हो जाएगा। टू हंड्रेड ट्वेंटी एट इसका आंसर हो जाएगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। लास्ट जो हमारा था क्यूब और स्क्वायर के हम इसके साथ में बाद में भी करेंगे। मिक्स्ड में क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं थोड़ा सा। लास्ट एक स्टेप रहता है मिक्स्ड में क्वेश्चन, मिक्स्ड में कैसे भी आ सकते हैं, एक ऐड हो सकता है, एक सब्सट्रैक्ट हो सकता है, और अब टाइम भी हो रहा है, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, उसके बाद में हम इस वाणी को यहीं विराम देंगे। हाँ, तो अगला जो क्वेश्चन एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। एक एग्जाम्पल और क्या हो सकता है, एक एग्जाम्पल और हो सकता है कि eight ten seven nine six sorry six और एट, इसको हमें आंसर को फिल करना है। और ऑप्शन जो है हमारे पास, ऑप्शन भी दिए हुए हैं आज, क्योंकि ऑप्शन इसमें आंसर में ऑप्शन देने बहुत ज़रूरी हैं। थोड़ा सा भी माइंड अगर वर्क करता है तो आंसर बहुत फॉलो करते हैं, ठीक है। नाइन फोर और seven, nine four seven three five eight या एट फाइव, ये है आंसर। तो आंसर यहाँ पर लॉजिक से निकालना है, इशारों में तीर चलेगा नहीं, तो लॉजिक से देखते हैं सॉल्यूशन क्या होता है। सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सीरीज़ को आसानी से बिल्कुल स्वच्छ तरीके से लिख लीजिएगा, क्योंकि डबल सीरीज चलती है ना, तो थोड़ा ऊपर नीचे भी देख के लिखना, ठीक है। फर्स्ट से देखते हैं, एट से टेन हो रहा है, एट से टेन हो रहा है तो यहाँ पर क्या हो सकता है कि टू का एडिशन हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर टेन से सेवन हो रहा है, टेन से सेवन हो रहा है तो यहाँ पर तो सब्सट्रैक्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, थ्री सब्सट्रैक्ट हो रहा है, कोई बात नहीं, हम आगे करके देखेंगे। अगर सेवन को टेन नाइन से देखते हैं तो फिर क्या हो रहा है, फिर फिर देखते हैं तो सेवन से नाइन के लिए टू एडिशन हो रहा है। फिर सिक्स नाइन से सिक्स देखते हैं तो थ्री सब्सट्रैक्ट हो रहा है, और सिक्स से एट देखते हैं तो फिर टू ऐड हो रहा है। तो एज वेल एज फॉलो इसी रूल को करेगा कि यहाँ पर थ्री सब्सट्रैक्ट कर दूँ, थ्री सब्सट्रैक्ट करते ही फाइव आ जाएगा और फाइव में टू ऐड कर दूँ तो सेवन आ जाएगा। पर ऐसा नहीं है, क्वेश्चन इस तरह से फॉलो कर ही नहीं रहा है। क्यों नहीं कर रहा है कि आपने देखा कि अगला स्टेप जो आ रहा था वो एट आ रहा था, यहाँ से दो टर्म मुझे लेनी थी फाइव और सेवन, ठीक है, फाइव और सेवन लेनी थी और मुझे आंसर जो दिया हुआ देना है वो देना है नेक्स्ट वाले टर्म का, तो एट यहाँ पर दिया हुआ है ऑलरेडी, तो आंसर जो आएगा मेरा सिर्फ, सॉरी यहाँ पर जो है सिर्फ फाइव ही इसका आंसर आएगा, और अगर सेवन अगर माँगता है तो सेवन भी इसका आंसर रहेगा। तो ये मैंने आंसर थोड़ा सा गलत हो गया, ऑप्शन यहाँ पर, ये ऑप्शन यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन थोड़ा सा गलत हो गया, कोशिश अच्छा क्वेश्चन बनाने की थी, यहाँ पर ऑप्शन सेवन रख देते हैं तो इसका आंसर परफेक्टली बैठ जाएगा। ठीक है, आई होप आपको एक क्वेश्चन समझ में आया होगा मेरे अकॉर्डिंग। और मिक्स्ड क्वेश्चन था तो मिक्स्ड तरीके से बता दिया, एडिशन और सब्सट्रैक्शन दोनों साथ में हो रहे हैं। इसमें कभी-कभी हो सकता है कि स्क्वायर की टर्म भी चले या फिर कोई मल्टीपल क्वेश्चंस भी चल सकते हैं। तो अगले लेक्चर में हम इसी का अगला पार्ट जो है, इसी का टॉपिक है नंबर सिस्टम सीरीज़ का ही टॉपिक है। नंबर सिस्टम सीरीज़ ही अपना जो टॉपिक रहेगा उसका नाम नंबर सिस्टम ही रहेगा। उसी के टॉपिक को अपन डिस्कशन करेंगे जिसके अंदर संख्या जो होती है वो गलत कौन सी आती है उसको पहचानना। ठीक है, सब टॉपिक है, डिस्कस करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye, great day, जय हिंद, जय भारत।